Hello friends, welcome back to the Bees Garden. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सात Hanging plants के बारे में। जो Hanging plants होते हैं, मतलब जो लटकते हुए आते हैं नीचे को, ये प्लांट्स जो हैं हमारे गार्डन की ब्यूटी को और बढ़ा देते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे सात Hanging plants के बारे में बताऊंगी जो इजी टू मेंटेन और केयर करने वाले होते हैं और ये आसानी से किस छोटी सी कटिंग से भी लग जाते हैं। तो दोस्तों, पहला प्लांट मेरी लिस्ट में है बेबी सनरोज का। तो ये देखिए दोस्तों, इसकी एक छोटी सी छोटी कटिंग भी आप लगा सकते हैं आसानी से, और इसमें पिंक कलर के बहुत ही सुंदर से फूल भी आते हैं छोटे-छोटे, और ये फुल सनलाइट का प्लांट है। तो इसमें और भी कलर्स आते हैं, लेकिन जो ये प्लांट मेरे पास है इसमें पिंक कलर के आते हैं फूल, और लेकिन अभी कोई खिला नहीं है। दोस्तों, दूसरा जो प्लांट मेरे लिस्ट में है ये है, अ, वॉन्डरिंग जू का प्लांट। तो ये प्लांट भी बहुत ही सुंदर होता है और सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है। ये परमानेंट प्लांट है। तो इसकी पत्तियों का कलर जो है सनलाइट के हिसाब से चेंज होता रहता है। अगर आप ज़्यादा सनलाइट में रखेंगे तो दोनों तरफ से ज़्यादा पर्पल सा शेड आता है इसका, और थोड़ी कम लाइट में रखेंगे तो इस तरह का शेड आएगा। आगे का थोड़ा ग्रीनिश और सिल्वर लाइनिंग्स आएंगी। तो मतलब इसकी जो पत्तियों का कलर है सनलाइट के हिसाब से चेंज होता रहता है। और इसको आप पानी की बॉटल में भी आराम से लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने ये अपने इंडोर गार्डन में ये बॉटल में रखा हुआ है पानी में, तो उसमें भी अच्छे से चल रहा है। तो इंडोर्स भी आप इसको लगा सकते हैं, तो ये आसानी से चलता रहेगा आपके घर में। और ये प्लांट भी आप छोटी से छोटी कटिंग से लगा सकते हैं। दोस्तों, तीसरा प्लांट मेरे लिस्ट में है ये टर्टल वाइन। इसको इंच प्लांट भी कहते हैं, और ये भी बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही हरियाली देता है हमारे गार्डन में। और गर्मियों में इसकी अच्छी ग्रोथ होती है, विंटर्स में ये थोड़ा, अ, डॉर्मेंसी में चला जाता है, लेकिन सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है। तो इसकी भी छोटी से छोटी कटिंग आप लगा सकते हैं और छोटे से पॉट में भी इसको लगा सकते हैं और बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं। तो Hanging basket में लगाने का ये भी एक अच्छा ऑप्शन है और इसकी ज़्यादा केयर भी हमें नहीं करनी पड़ती। एक बार लगा दीजिए तो आपके गार्डन में सालों साल बना रहेगा। दोस्तों, नेक्स्ट प्लांट मेरी लिस्ट में है जो Hanging plant की तरह ही लगता है, वो है स्पाइडर प्लांट। दोस्तों, इसकी भी लीव्स नीचे को लटकती हुई आती है, तो इसलिए भी Hanging plant की कैटेगरी में ही, अ, शामिल किया हुआ है मैंने इसको। तो इसके जब ये फ्लावर्स आते हैं तो इसमें लम-, लंबी सी एक स्पाइक जैसी निकलती है बीच में से, जो नीचे हैंग करते हुए आती है, और इसकी लीव्स भी चारों तरफ से नीचे को हैंग करती हुई आती हैं। तो ये भी एक Hanging plant अच्छा है, मतलब hanging basket में से आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए, इसमें फूल भी आ रखे हैं मेरे इस प्लांट में, और इसी से इसके बेबी प्लांट्स निकलते हैं खूब सारे, और इनको भी आप अलग-अलग करके कई प्लांट्स बना सकते हैं।
तो दोस्तों, जितने भी मैं आज आपको प्लांट्स दिखा रखे, दिखा रही हूँ, उनको आप एक बार अपने घर में लगा देंगे तो इनसे आप कई प्लांट्स बना सकते हैं। मतलब एक बार ले आएँगे तो एक प्लांट्स से आपके कई प्लांट्स बन जाएँगे। और ये सभी प्लांट्स जो हैं इजी टू मेंटेन है। तो इसके ये जो बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं, इनको अलग करके अगर हम मिट्टी में लगा देंगे तो कुछ ही दिन में इनमें से रूट्स निकल जाती हैं। इनको हम पानी में भी लगा सकते हैं तो कुछ दिन में रूट्स निकलेगी तो बाद में हम मिट्टी में भी शिफ्ट कर सकते हैं। और ये भी एक easy to care plant है। दोस्तों नेक्स्ट प्लांट मेरी लिस्ट में है मनी प्लांट। मैंने पहले भी बता रखा अपनी वीडियोस में कि मनी प्लांट की काफ़ी वैरायटीज़ होती है। और ये जो प्लांट आप देख रखे रहे हैं, ये एंजॉय मनी प्लांट है। तो इसको भी आप शामिल करिए। खैर मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी आप शामिल करिए तो वो भी एक Hanging plants की अच्छी वैरायटी हो जाती है। और जो है, ये इजी टू केयर होते हैं मनी प्लांट्स, इनमें ज़्यादा देखभाल की भी हमें ज़रूरत नहीं होती है और हम, ये हमारे गार्डन में बहुत ही सुंदरता ले आते हैं। तो ये अंदर मैंने ये बॉटल में भी लगा रखा है ये एंजॉय मनी प्लांट, ये देखिए। तो ये नीचे की तरफ ट्रेल करते हुए आते हैं। तो ये Hanging plants की कैटेगरी में आ जाता है मनी प्लांट भी। और एक प्लांट से आप कई प्लांट बना सकते हैं। एक कटिंग से एक प्लांट लाइए कोई सी भी वैरायटी का और उससे आप कई प्लांट बना सकते हैं। तो इसको भी आप ऐड करिए। दोस्तों नेक्स्ट प्लांट मेरी लिस्ट में है ये स्वीट पोटैटो वाइन। तो ये वाली जो ऑर्नामेंटल स्वीट पोटैटो वाइन होती है, ये खाने वाली शकरकंदी नहीं होती है, ये ऑर्नामेंटल सजावटी के हिसाब से ये वाइन लगाई जाती है, लेकिन ये शकरकंदी की फैमिली में ही आती है। तो इसकी भी कई वैरायटी आती हैं। मेरे पास ये दो कलर के हैं, इसके अलावा भी और वैरायटी और पत्तों के पैटर्न अलग-अलग आते हैं। अगर आपको नर्सरी में मिले तो ये भी आप लगाइए अपने गार्डन में, ये भी आपके गार्डन में हमेशा बनी रहती है। इसकी भी छोटी से छोटी कटिंग लग जाती है। सर्दियों में थोड़ा डोरमेंसी में चली जाती है, सर्दियों में जहाँ ज़्यादा ठंड पड़ती है वहाँ ज़्यादा चली चलेगी नहीं है, पर जो है वैसे बनी रहती, पर गर्मियों में अपने आप ही ये उग जाएगी अगर आपने सेम गमले में लगा के रखी है। तो इसकी भी कटिंग आराम से लग जाती है। इसके नीचे नोड एरिया में रूट्स निकलती हैं, तो जिस तरह से मनी प्लांट लगता है उस तरह से ये भी लग जाएगा। तो उसको आप पानी में भी प्रोपागेट कर सकते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट प्लांट मेरे लिस्ट में है ये पीलिया का प्लांट। इसको हम क्रीपिंग चार्ली भी कहते हैं। ये प्लांट भी बहुत ही अच्छा Hanging plants है, permanent plant की कैटेगरी में आता है ये भी, और ये भी सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा। इस प्लांट को भी आप जहाँ कम धूप आती है जिन, जिनके घरों में, वहाँ आप लगा सकते हैं। ये कम धूप में चलने वाला पौधा है, मतलब दो घंटे से भी कम की धूप इसको चाहिए होती है, या छनी हुई धूप इसके लिए परफेक्ट रहती है। तो इसको इंडोर भी लगा सकते हैं आप खिड़की के पास जहाँ ब्राइट लाइट आती हो, तो ये सालों साल आपके गार्डन में बनी रहेगी। ये प्लांट भी आप कटिंग से लगा सकते हैं आसानी से, तो एक प्लांट से आप कई प्लांट बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थे सात Hanging plants जो आसानी से आपके घर में चलेंगे सालों साल और बिना केयर के अच्छे से चलेंगे। तो दोस्तों आज की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।